मैं सभी पॉलिटिकल नेताओं से ये पूछना चाहता हूँ कि तुम्हें दिक्कत क्या है आज वख में शंशोदन होना बहुत जुरूरी है 1950 में हमारे नहिरू जी ने लियाखत अली खान जो कि पाकिस्तान के प्रदान मनती थे लिए उंसे मिलकर जो भारत से भागे दूम दबाकर पाकिस्तान बना उनकी बचाने के लिए वो समय पर वफ एक एक अध डूर करेंगे वो समय पर उन प्लैनिंग हुई उसको 95 में इम्प्लिबन किया गया दुर्भागी के बात यह है कि उतना खतरनाग और बनाया गया का कोई कर्मचारी के वफ लैंड है तो भारत देश का कोई भी कानून यह एरपोड को नहीं बाचा सकता उतना strongly उस act को बनाया गया जब 1947 में भारत पाकिस्तान अलग हुए वो समय पर वफ लैंड भारत में कितना था चार लाग एकर और आज कितना है नौ लाग चालिस हजार एकर यतना आलंड कहा से आयन के पास क्योंकि जो लोग पाकिस्तान भाग गए उनका लैंड तो इतना नहीं था दुर्भागी की बात है कि ऐसे लोगों का लैंड जिनोंने ट्रेनों में हिंदों को मार मार कर लाशें भरबर के भारत को ट्रेने भरबर के ऐसे लोगों का लैंड बचाने के लिए एक्ड बनाते हैं कॉंग्रेसी और खुलेयाम इनका जमीन कबजा करने के लिए देते हैं इत तिलंगाना में जो शम्शावाद एरपोट है ना वो एरपोट टोटली 5500 एकर में वो पुरा एरपोट है जिसमें से 1100 एकर लैंड ये अपना बताते हैं तिलंगाना में ऐसे कहीं बड़े-बड़े 5-star होटल से उसको ये लोग नोटिस मिशते हैं कि ये लैंड हमारा है यान नहीं वफ के जो अधिकारी है उसका भौती गलत तरीके से उपयोग इन्होंने किया है इसलिए शंशोधन के लिए प्रधान मंतरी मोदी जी को बहुत सारे मुसलमानों ने निविदन किया तब जाकर उसको शंशोधन करने की योज ना रखी तो इन जो हमारे जितने भी जो विरोध कर रहे हैं